हरे कृष्णा मैं हूँ जोट्साचारे डॉक्टर विंतर पार्थी आप देख रहें लख गुरुकारक्रम आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे मक्हाराश के जातकों के बारे में कि जो मक्हाराशी के जातक है उनकी लिए आज का दिन कैसा रहेगा जापको किस फिल्ड में सफलता मिलेगी माली हरत कैसे होगी दूर देश की अत्रा का यूग बन रहा है गर में किलकारी गुजेगी असा नई बजेगी प्रापल्टी साब को लाब क्या मिलने वाला है कोल्ट कचहरी से क्या लाब होगा ज या राजनिती में लाब मिलने वाला या कोई श्टेंज़र से लऑ मिलने वालन आचातव बिरत्नीका यूग है इस सारी बाते हम आजमा को बताने वाले हैं दूसरी बाते हम आजमा को भी बताएंगे कि आज आज आपको सौधानिया के अबरतनी उपाय क्या करना है आपके लिए सुबंक क्या रहेगा सुबरंग क्या रहेगा आप किस देवता की पूजा करें क्या उपाय करें ये सब बाते बताएंगे जिससे आपकर कहरी है सरवत्म हो और आप आगे बढ़ें उसके बारे माजमा को राय देने वाले अब आइए हम बात करते हैं मक्राश्य के जातक हैं उनके लिए आज का दिन कैसा रहगा तो जो मक्राश्य की जातक हैं आज आप प्रप्रश्चन का और अब उसे संभावार सारी समस्याओं का समधान वोड़ा पर आज आप सपल रहेंगे और ने मित्रों के मिलने से मन परशन रहेंगे रोग और शत्रू परास्त होंगे बहुत सारे सिरुकिवे कारिये जिनको होने की संभावना बन रहे है राजनेतिक ला का यूग बन रहा है आज आपके घर में नए महमान के आगमन से मन प्रसन्नख हो सकता है और जो बहुत सारे आज सारे कारे ने से संपन्न होते हुए दिख रहा है दहात्म पिकास का यूग प्रापर्टी त्याद में अगर पूजी निवेश करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा जिद कोई नया इंडस्ट्री लगाना चाहते है तो उसके लिए आज का दिन बहुत बड़े हैं जो जब टेक्निकल फिल्ड में एजूकेशन के फिल्ड में कुछ नया न करें भाई बहनों का सुक मिलेगा भाई बहनों से थोड़ा सा किसी बात को ले करके मन मुटाव हो सकता है लेकिन दो पहर के बाद सारे इस्थियां ठीक होते हुए दिख रहे हैं जदिया प्रापर्टी में प्रापर्टी खरिदना चाहते हैं रियल इस्टेट में कुछ क करना चाहते हैं गाड़ी खरिदना चाहते हैं कालखण आपके लिए काफी अच्छा अगर इस कालखण में कोई भी एफट करते हैं को चतूर्दिक लाब मिलते हुए दिख रहा है पतनी से तोड़ा बैचारिक मद्वेद हो सकता है उनकी हेल्थ को लेकर कि आपको चिंता हो सक आपके लिए आज आपके लिए सुभंक है नौ और सुभंक है सफेद हरे कृष्ण